Hello, welcome to WsCube Tech. आज के इस MATLAB के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किसी भी Complex Exponential Signal को या Complex Exponential Sequence को कैसे जनरेट और प्लॉट कर सकते हैं। तो चलिए, हमने यहाँ पे एक Exponential Sequence ले रखा है। Exponential Sequence ये हमारे पास लिखा हुआ है y equals to a e raise the power minus c into n, जहाँ पे c की वैल्यू दे रखी है minus one upon twelve plus j pi by six. तो इसी तरह से हम कोई भी Complex Exponential Signal ले सकते हैं और उसको प्लॉट कर सकते हैं। Exponential Signal के अंदर हमारे पास ये जो है, ये हमारे पास Exponential Signal है। उसके बाद हमारे पास Complex Signal के लिए हमारे पास रियल और इमेजिनरी टर्म दोनों आने चाहिए। तो ये हमारे पास जो कांस्टेंट दे रखा है, कांस्टेंट के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं, इसके अंदर ये वाला पार्ट रियल पार्ट है और ये वाला पार्ट इमेजिनरी पार्ट है। तो हम कोशिश करेंगे कि एक बार इस एक्सप्रेशन को इम्प्लीमेंट करके रियल पार्ट को अलग प्लॉट करें और इमेजिनरी पार्ट को अलग प्लॉट करें। तो चलिए सबसे पहले लेंथ ऑफ सीक्वेंस ले लेते हैं। तो लेंथ ऑफ सीक्वेंस जो हमें प्लॉट करना है वो हम ले लेते हैं suppose n equals to zero to hundred तक। हंड्रेड तक का ये सीक्वेंस हो गया। अब इसके अंदर हम जो कांस्टेंट है, ए हमारे पास कांस्टेंट है, तो ए को हम ऑलरेडी या पहले ही वैल्यू असाइन कर देते हैं यहाँ पे। तो ए सपोज हमने ले लिया है टू। उसके बाद हमारे पास एन भी आ गया। तो अब इसके अंदर हमारे पास क्या बचा, सी की वैल्यू दे रखा है, तो सी को हमें कैलकुलेट करना है। तो सी को हम जैसे एक्सप्रेशन दिया हुआ है उस हिसाब से हम MATLAB में लिख देंगे। तो यहाँ पे देखिए c इक्वल्स टू ब्रैकेट के अंदर minus one divided by twelve plus यहाँ पे जे इंटू लगाएंगे। हमें पता है पाई की वैल्यू पी आई होती है, तो इसलिए पाई डिवाइडेड बाई सिक्स। तो ये हमारा c कैलकुलेट होके आ जाएगा अकॉर्डिंग टू गिवन वैल्यूज़। अब हमारे पास n आ गया, a आ गया और c आ गया। तो यहाँ पे देखिए n भी आ गया, c भी आ गया और a भी आ गया। अब हमें इस एक्सप्रेशन में इसको लिखना है। तो इस एक्सप्रेशन में लिखने के लिए हम जस्ट एक्सप्रेशन को टाइप कर देंगे MATLAB की फॉर्म में। तो हमने लिख दिया y equals to a into, यहाँ पे देखो e की जगह हम लिख देंगे ई एक्स पी, और हमारे पास पावर माइनस में है तो माइनस यहाँ पे c और इंटू एन है तो यहाँ पे लिख देंगे c इंटू एन। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा एक्सप्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब इसके अंदर हम इसको प्लॉट करेंगे। प्लॉट करने के बाद हम रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट अलग-अलग चेक करेंगे। तो उसके लिए हम देखते हैं कि रियल पार्ट को कैसे सेपरेट कर, सेपरेट करेंगे और इमेजिनरी पार्ट को कैसे सेपरेट करेंगे। तो हम लिख देते हैं रियल, या फिर हम लिखते हैं R Y. R Y represent क्या करेगा, real part of y equals to real command का यूज़ लेंगे और हम वाई उसके अंदर वैल्यू असाइन कर देंगे। तो आर वाई हमारे पास रियल पार्ट दे रहा है। सिमिलरली अगर इमेजिनरी पार्ट लेना है तो आई वाई ले लेते हैं। आई वाई रिप्रेजेंट क्या कर रहा है, इमेजिनरी पार्ट को। तो हम इसके लिए I am.
ए जी कमांड लेंगे और उसके बाद हम y इसके अंदर इनपुट दे देंगे। तो आर वाई रिप्रेजेंट कर रहा है real part of complex exponential signal that is y, और आई वाई रिप्रेजेंट कर रहा है imaginary part of complex exponential signal that is y. तो अब हम इन दोनों को प्लॉट करते हैं। तो सब प्लॉट करने के लिए हमें दो प्लॉट करना है, एक रियल और एक इमेजिनरी पार्ट। तो इसको हम सब प्लॉट के थ्रू प्लॉट करते हैं, जिसके अंदर पहले पार्ट के अंदर हम रियल पार्ट को प्लॉट करेंगे, दूसरे पार्ट के अंदर हम इमेजिनरी पार्ट को प्लॉट करेंगे। तो हम यहाँ पे प्लॉट लिख दिया हमने। प्लॉट के अंदर हम ले रहे हैं एन की वैल्यू और हम ले रहे हैं रियल पार्ट, तो एन कॉमा आर वाई। ये हमारे पास प्लॉट होके आ जाना चाहिए। अब इसके अंदर हम एक्स लेबल दे देते हैं। एक्स लेबल के अंदर हमारे पास जो एक्स एक्सेस था वो हमारे पास एन की वैल्यू थी, तो हम एन लिख देते हैं और राइट एरो लगा देते हैं और ये हम ब्रैकेट को क्लोज करके सेमीकोलन लगा देते हैं। अब वाई लेवल के अंदर हम लिख देते हैं कि ये हमारे पास क्या है, एक्सप्रेशन है वाई का, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे जस्ट वाई, और हम टाइटल के अंदर दे देंगे कि ये हमारा रियल या इमेजिनरी पार्ट जो भी प्लॉट कर रहे हैं। तो हम टाइटल असाइन कर देते हैं। टाइटल के अंदर हम लिख देते हैं real part of complex exponential signal. तो ये हमने लिख दिया real part of complex exponential signal. अब इसको क्लोज कर देते हैं। अब इसी तरीके से हम सब प्लॉट करेंगे इमेजिनरी पार्ट को, तो हम एज इट इज़ इसको ले लेते हैं। यहाँ पे हमें आई वाई लिखना है, तो यहाँ पे देखिए कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया। अब हमें सेकंड पोजीशन पे लेना है। सेकंड पोजीशन पे अब हमें इमेजिनरी को प्लॉट करना है, तो यहाँ पे ले लेंगे आई वाई, क्योंकि हमारे पास इमेजिनरी सिग्नल है वो हमारे पास आई वाई है। तो हमने प्लॉट कमांड ले लिया आई वाई सेकंड पोजीशन पे। अब इसी के अंदर हम एक्स लेबलिंग और वाई लेबलिंग असाइन कर देंगे। तो एक्स लेबलिंग के लिए as it is copy paste कर दिया, क्योंकि एक्स के अंदर कोई चेंजेस नहीं आ रहा है हमारे पास, और वाई के अंदर हमारे पास आ जाएगा आउटपुट वाई है, बट हमारे पास जो टाइटल होगा इस ग्राफ का या इस प्लॉट का वो होगा हमारे पास इमेजिनरी पार्ट। तो यहाँ हमने पेस्ट कर दिया वाई, और हम जब टाइटल देंगे तो टाइटल के अंदर हम चेंज कर देंगे, कॉपी किया इसको, पेस्ट कर दिया, टाइटल के अंदर हम दे रहे हैं imaginary part of complex exponential signal. तो ये देखिए हमने इमेजिनरी पार्ट लिख दिया। अब इसको प्लॉट करते हैं। जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे पास Complex Exponential सिग्नल इस टाइप से प्लॉट होके आ गया। तो ये हमारे पास ये हमारे पास इसका रियल पार्ट है और ये हमारे पास इमेजिनरी पार्ट है। चाहे तो दोनों को साथ में प्लॉट करके चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसको प्लॉट करने के लिए हम यहाँ पे कमांड विंडो पे जाते हैं, जिसके अंदर हम कॉम्प्लेक्स सिग्नल को ही प्लॉट कर देते हैं। तो प्लॉट लिखेंगे यहाँ पे कमांड, प्लॉट के अंदर हमने एन की वैल्यू इनपुट दी है और डायरेक्टली वाई जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स सिग्नल है। तो ये देखिए हमारे पास कॉम्प्लेक्स सिग्नल के अंदर इमेजिनरी और रियल पार्ट दोनों एक साथ में आए हैं। तो दोनों एक्स पार्ट में आने के लिए हमारे पास सी और एन की वैल्यू दोनों चाहिए थी, क्योंकि सी के अंदर ही हमारे पास डिफाइन कर रहा है कि ये कॉम्प्लेक्स सिग्नल है। और ये एक्सपोनेंशियल सिग्नल तो हमें पता है कि एक्सपोनेंशियली राइज या फिर फॉल होता है, तो इस हिसाब से हमारे पास ये प्लॉट के अंदर एक्सपोनेंशियल सिग्नल दिख रहा है। अब इसी को हम स्टेम करके देखें तो स्टेम भी कर सकते हैं। स्टेम में हमारे पास इंडिविजुअल वैल्यूज़ पता चल जाएगी कि एग्जैक्टली कहाँ पे प्लॉट हो रहा है और कहाँ पे कैसी सिग्नल्स दिख रही हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको क्लोज़ कर देते हैं और फिर इसको प्लॉट करते हैं। तो चलिए यहाँ पे स्टेम एन कॉमा वाई किया तो ये कॉम्प्लेक्स सिग्नल को प्लॉट नहीं कर रहा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर स्टेम आई वाई करते हैं और फिर प्लॉट करके देखते हैं तो ये देखिए हमारे पास इस टाइप से रिस्पॉन्स आ रहा है। सिमिलरली आर वाई करेंगे तो इस टाइप से देखिए रियल पार्ट क्या है हमारे पास, ये इंक्रीजिंग पे है और इमेजिनरी पार्ट हमारे पास डिक्रीजिंग पे आ रहा है। तो दोनों का रिस्पॉन्स कॉम्बाइन होके हमारे पास स्टेम में हम इजीली देख सकते हैं। तो चलिए इस तरीके से हम कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल सिग्नल को जनरेट कर सकते हैं। इस इस तरीके से और भी कोई एक्सप्रेशन जो कॉम्प्लेक्स सिग्नल्स हो उसको हम प्लॉट कर सकते हैं इस एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.